अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक न्यू रेसिपी के साथ मैं आप सबको welcome कहती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ jamun से बनने वाली बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी, और ये स्पेशली उन पेशेंट्स के लिए है जिनको शुगर का इशू है। पुरानी से पुरानी शुगर भी है तो यकीन मानिए ये ड्रिंक पीने से ज़रूर ख़त्म होगी। तो रेसिपी को मिस मत कीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए जल्दी से इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। यहाँ पर जो मैं रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो तीन गिलास की है और मैंने यहाँ पर दो गिलास पानी ऐड कर दिया है। तो दो गिलास पानी जब अच्छी तरह से गर्म होना स्टार्ट हुआ है तो इसमें मैंने ऐड कर दिए हैं jamun. ये एक बाउल के बराबर jamun है। आपने जितना भी बनाना है अपनी क्वांटिटी के मुताबिक ये बना लीजिएगा। तो इसको बॉयल करना है अच्छी तरह से। इसको इतना बॉयल करेंगे कि जो इसकी गुठली है और गूदा है वो बिल्कुल अलग हो जाए। बहुत अच्छी तरह से इसको हमने कुक कर लेना है। Jamun को बहुत अच्छी तरह से हमने कुक कर लेना है। यहाँ तक कुक करेंगे कि इसके जो ऊपर वाली स्किन है वो बिल्कुल अलग होना स्टार्ट हो जाए। तो देखिए जैसे जैसे ये बॉयल होगा इसकी स्किन अलग होना स्टार्ट हो जाएगी और पानी का कलर भी चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। Jamun का फ्लेवर जो है वो थोड़ा सा आपको तुर्श लगेगा, मीन्स ये कि ऐसे लगेगा कि ज़बान जो है वो ड्राई होना स्टार्ट हो चुकी है। तो ये जो चीज़ होती है ये शुगर के पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छी है। और ये ड्रिंक अगर आप बनाएंगे तो आपको इसका फ्लेवर बिल्कुल भी तुर्श नहीं लगेगा, यानी कि आपकी ज़बान भी ड्राई नहीं होगी और ईज़िली आप इसको पी सकते हैं। इसको इतना कुक कर लेंगे जो गुठली है वो भी थोड़ी सी नरम हो जाएगी, उसका भी सारा अरोमा जो है बाहर आ जाएगा और जो ऊपर वाला गूदा है वो बिल्कुल नरम हो जाएगा। तो देखिए इसको मैंने अच्छी तरह से कुक कर लिया है और फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है और एक मैशर ले लिया है। मैशर की मदद से हमने इसको अच्छी तरह से प्रेस कर लेना है। यहाँ तक प्रेस करेंगे कि जो गूदा है वो अलग हो जाए, गुठली अलग हो जाए। आप एक दफ़ा ये ड्रिंक बनाकर तकरीबन दो से तीन दिन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और किस तरह से आपने यूज़ करना है वो मैं आगे आपको बताऊंगी और परफेक्ट ड्रिंक बनाना भी सिखाऊंगी। तो यहाँ पर देखिए ये जो मैंने गूदा बनाया है सारा इसका डाल देंगे एक स्टेनर में और अच्छी तरह से इसको स्टेन कर लेंगे। अब हमने एक स्पैचुला या फिर चम्मच की मदद से अच्छी तरह से प्रेस करना है, यानी कि जितना भी इसका एक्स्ट्रा से गूदा है वो भी अंदर जाना चाहिए ड्रिंक के, और बहुत ही मज़ेदार सा हमारा ये ड्रिंक रेडी हो जाएगा। मैं दो तरह से आपको ड्रिंक बनाना सिखाऊंगी, एक sugar patients के लिए और एक ड्रिंक जो है वो हम आम लोगों के लिए बनाएंगे, कोई भी इसको पी सकता है। तो यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से प्रेस करने के बाद इसका गूदा भी निकल आएगा और गुठली बिल्कुल अलग हो जाएगी। इसमें कोई भी हमने फूड कलर वगैरह ऐड नहीं करना, इसका अपना ही बहुत ही प्यारा सा नेचुरल सा कलर होता है जो देखने में भी बहुत अच्छा लगता है और पीने में तो ये ड्रिंक बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। तो क्या करेंगे, अच्छी तरह से इसको प्रेस करते जाएंगे और इसका गूदा अलग कर लेंगे।
अगर ये अच्छी तरह से कुक होगा तो बहुत ही इजी रहेगा और इजीली जो है गूदा और गुठलियाँ अलग हो जाएंगी। इसको हम वेस्ट कर देंगे और जो ड्रिंक है वो हम यूज़ कर लेंगे। अब ड्रिंक किस तरह से बनाना है तो चलिए जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने दो गिलास ले लिए हैं। एक में तो हमने सिंपली इसको ऐड कर देना है और ये है sugar patients के लिए। वो इसको अगर निहार मुँह लेंगे तो यकीन मानिए उनकी जो शुगर है बहुत जल्दी कंट्रोल होगी। और ये बनाने लगी हूँ मैं आम लोगों के लिए, जिस तरह कोई भी इसको पी सकता है। तो आपने सबसे पहले बर्फ़ ऐड कर दी, इसमें ड्रिंक ऐड कर दिया और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे ब्लैक सॉल्ट। थोड़ा सा ऐड कीजिएगा, अच्छा सा फ्लेवर आएगा। और शुगर सिरप को ऐड कर लेंगे। इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। थोड़ा सा आपने पानी लेना है और चीनी को ऐड करना है और मेल्ट कर लेना है। इससे ड्रिंक्स जो है वो जल्दी से क्विकली से रेडी हो जाते हैं। तो अगर बना लिया जाए तो ईजी रहता है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, बस दोनों चीज़ों को ऐड करना है। एक ड्रिंक तो देखिए हमने रेडी की है sugar patients के लिए और एक जो है वो हमने आम लोगों के लिए बनाई है। तो आप दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। अगर आपको शुगर का इशू है तो आपने बिल्कुल भी चीनी नमक को ऐड नहीं करना। सेकंड ड्रिंक में मैंने ऐड किया है चीनी और नमक को, तो वो कोई भी पी सकता है। इस तरह की जो बेनिफिशियल चीज़ें होती हैं और खाने में जो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हों तो उन्हें हमें डेली लाइफ में भी ज़रूर लेना चाहिए। तो रेसिपी अच्छी लगी है तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।